कि नमस्कार स्वागत थ्याव सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एन्मिसा क्लासेस में सात्यों दैसा का सभी जानते हैं कि अभी जो बीट के वाई क्लास चल लई है मौनों विज्ञान की इसमें कि आपके यह आहकी जिश्णस चलना था आपके सीखर कर चलाओ था है अब है आपका psychology of teaching learning and development तो यह आपका psychology of teaching खत्म हो गया है अब psychology of learning जो है यह अब कल से start होगा तो आज के अंतिम वीदियो है और जैसा कि आप जानते हैं कि विकास चलना था तो विकास में सबसे पहले आपका था शेचा ऑस्थाम विकास ठीक है वो हम हम बता चुके हैं 0-6 साल तक उसके बाद था आपका 6 से लेकर के 12 वरस तक बाल्या वरस्था में विकास यह भी हम बता चुके हैं हमाजावस्था कैसे सिच्छा देनी चाहिए यह पीछले वीडियो में बताया जा चुका है उसके बाद आज के इस वीडियो में महाध्य करेंगे कि की सोथा वस्था में कैसे मालग का विकास होता है कि सोथा Shams वीडियो में आप पहले बार हमारी चैनल में विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए इससे की आगे आने वाली डोटी बेंशन मिलती रहे और यदि आज हमारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को सेर भी करिए जिससे क अधिक अधिक प्रसेश्रार्थियों तक इसका लाभ पहुचाया जा सके तो बिना देर के वे आए आते हैं आज अपने टॉपिक किसोरा वस्था जैसा किसोरा वस्था को इंग्लिज में कहा जाता है एडॉल सेंस किसी चीज़ को समझने से पले सबसे पले उसका अर्थ अब है और इसी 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 को मतलब होता है जानी कि जब आलक आपके बाले आवस्था को पृत्याग कर कि शोरा वस्था में कदम रखता है इसका मृत स्वा है और बढ़ रहा है ठीक है उसका जो विकास है वह अप परिपक होने वाला है ठीक है तो दौके यहीं होता है डal Siya Seats Sap germana है अब क्या है आगे कि इसी और क्या नाम जाए जाए जैसे पीछली वीडियों तो ऐसे इसे समस्यात्मक और प्लस नाय परीछा में जटेट आप दे रहें कि समस्यात्मक कहा जाता है तो आप उत्तर लगाएंगे कि की सोरा वस्था को समस्यात्मक और समझ गए और देखिए उस से जहला हमारा है सारणिक विकास से मतलब क्या है सारी विकास मतलब यह है कि सोरा वस्था में बाला का सारी विकास में यह तो असी परशातक थेजरे हो जाता है क्योंकि इसकी आयूज होती है यह आपकी 12 से 18 समयता इसे माना गया हर देशों में अलग-अलग होता है ठीक है लेकिन जो सपुड़ा समती बनी है मनुरा आइकन मे पटक तो मनुदा यानि किही मानते हैं कि 12 से 18 वस्था की जो काल होता है कि सोरा वस्था काल होता है और इस समय जो खड़ियों में मजबूती आती है ठिक दूसरा है हमारा घनिष्ट मित्ता की सोरा वस्ता की एका सात्म पिसेस्ताओं में दूसरा हमारा आता है घनिष्ट मित्ता का अर्थ यह है कि बालक के कुछ बहुत ही कि लोज फ्रेंड बन जाते हैं जिसे आपने सारी बाते सियर काता औरहो दिमें क्या करता जो बात उसके मातापीता को पता नहीं होती है उसका घनिष्ट प्रवल्ता है तो तीसरा हमारा है काम सक्ति की प्रवलता परवलत बालक के अंदर बहुत सारी कावनाएं होती है जिनकों कि वह अपने इच्छा पूर्ती करा चाहता है जैसे कि वह अपने विपरीत लिंगों के प्रती जाला आकर्सित होता है जैसे लड़का है तो लड़की प्रती आकर्सित होता है लड़की प्रती आकर्सित होते हैं तो यह जो आकर्सर का भाव होता है यह आपके किस्वरा वस्ता की जा है विशेस्ताय में गिनायता है जब बालक किस्वर जाता है तो उसके अंदर काम सक्ति की वह जाला प्रवलता हो जाती है आगे देखते हैं वीर पूजा की भावना वीर पूजा की भावना भी किस्वरा वस्ता क सब्सक्राइब करते हैं कि जैसे बालक है किसी महापुरुस को किसी हीरो को किसी हीरोईं को ठीक है और उसके बाद किसी भी आदस समाज में रहने वाले किसी आदस व्यत्ति को अपना क्या करता है अपना आदस मान लेता है और उसी के रहोसा जो जो जीसे रजनी कान तो किसी में आदस माल लिया तो रजनी काहन को कराटा करता सिधने लगा फिश्टे करने लगा वह अपना प्रतिमान बनूगा और विवेकानन्द किसी ने अपना प्रतिमान मान लिया तो विवेकानन्द जरसे महापुरुस त्यागी उनका अनुसरण करेगा वह अपने गुरु का आधास सम्मान करेगा ठीक है आध्यात्म को पढ़ेगा नियमित दिनचर्या को अपनाएगा तो त्यादी कई स शारे कारे करते हैं तो मतलब दूसरों को देख करके दूसरों को आधास मान करके कारे करना वीर व्याय की भावना हीरो वर्ना कलाती है ओर आगे हमारा है आती हैं ठीक है यह सभी आज बालग का मानशिक विकास करती है कोई और कोई चीज़ देख किया और हमसरे पूसेंगे कि बताओ चाकू कहा रखा गए घर में तो वह बताएगा कि है आज यहां पर रखा गवां था तो यह चीजों को याद कर के प्रत्यास मरण करके कुमन duty करता है इसमें। देता है यह सब ये सभी हेंग है इसे ही हेडिंग आपको परिछां में लिखनी बना-बना करके ठीकर जो में मैं आपको समर्जा रहा हूं और सबहा इसमू को महत देता है यह से कि जब वालक की इस और वुस्ता में करता है तो उसके समान में हुआ कि कुछ मित्र बन जाते हैं मित्र मंडली उसके बन जाती है जिसको की गुरूप कहते हैं तो अपने गुरूप को ज्यादा मौत देता है अपने घर के पेच्छा कि सवरा वस्था कि इनका साथ में कि इस सवरा वस्था में जब बालक करता है तो वह अपने समुह को को मोत देता है समुह बना कर कोई कारे करता है और सात्मा है विद्रोग की भावना जिए जो बहुत मत्पूर ने कहा था आधि तुफान और संघर्ष के वस्था है इसलिए कहा था तो क्योंकि बालक के रजो की है किस्फोना तो सोचता है मैं गरवालों से पैसा करूँ खुद मेरी पास पैसे हैं जैसे की सिस्मर वस्ता के बालक होते हैं वह क्या करते हैं कि mobile ुश्प While में कोई application कॉछ淸ा keys करते हैं ुश šk 10 lively मिलता है तो गेम खेल थे तो से फांस मेलते हैं तो उसे किते ह। मैं परा का रिचार्च कर लेता हूं कोई कोचींग पढ़ा रहा है हो तो ऐसे कर कि वह वह थै कि चिंदा लगत हो इसे कुछ धनार्यजन हो सके यह इस भान आती हैं इसके बा matching आगे हैं इस्तिर्ता वस्ता का भाव होता है यानि कि इस्थिता नहीं होती है इसलिए इससे जो आपका है किसोरा वस्था इसलिए किसोरा वस्था को सैसवा वस्था की पुन्रा वित्ती नोट कर लेते हैं सैसवा वस्था की पुन्रा वित्ती पुन्रा वित्ती इसलिए से सहसवावस्था की पूर्णा वित्ति कहा जाता है यानि कि ज़से सहसवावस्था में शीशु जो चंचल होता है वह जगर रहनी सकता है गोध मिलेंगे तो वह किसी चीद को पकड़ने के लोड़ेगा आपका मून ओचेगा या आपकी कपड़े फाड़ेगा ठीक ह तो कुछ नहीं मतलब चंचल होता उसी तरह किसोरा वस्था में भी बालग जो होता है वह स्थिर्टा का अभाव पायाता है इसलिए कि सहसवावस्था की पूर्णा वित्ति का कालगे पूछा जा किसे कहते हैं तो आप कहेंगे किसकोरा वस्था कहते हैं यह बहुत ही खेलेनी चलोगे हाँ चलो चलो किताब बंढ़े के छला जाए खेलने के लिए और समयोजन का अभाव जैसे बालक समयोजन का अभाव भूह करता जैसे कि अगर उसके भरह फवावकोर का से विद्यालेकिंद महों इसलिए वा क्या करता है विद्रों की भावना उसके अंदर रती है ठीक उसके बाद रूचियों में परिवातन वह अस्थाई तो देखे इसमें किस्वरा वस्था के रूचियों में पड़िवत्व हो लाता है धियते बालक की जो रूचियां थी खिरवनों से वहट करके अब बदलने लगती है जैसके उसी जवर्वत होती है उस तरह के उसकी रूचियां हो जाती है जैसे अगर उसे आगे कुछ करना है कुछ बच्चों को कोचिंग जाता था घर जा करके तो मुझे क्या लाया कि मुझे टीचर ही बनना है तो मैं रूचिय बदल गई और मैं टीची लाइन में आगया और आप समझ हाजी हूं और अगर आपनों की दुआ और इस्वर खिरपा रही तो जल्द ही कहीं कहीं किसी समाज सेवा का भाव थे किसी के मदद करना वह बहुत अच्छा समझते हैं और अच्छा है भी ठीक है तो समाज सेवा की भावना इस समय किसोरा वस्ता में हो जाती है क्योंकि कि सोरों में गर्म खुन होता है इसलिए क्या करते हैं वह जड़ा क्रिया सील बहते हैं कोई विकार करना होता है क्योंकि उनके दस समासिवा का भाव होता है और सबसें लाश्य अप्राधिक पक्रिति का विकार्व सकता है कि सुराधिक फृष्ठीर विकार्सस चल सकता है इसलिए बालड को आंधी तुपान कर आती हैं कि वह अप्राधिक प्वित्ती पाव दिकार्स को सकता है जिसे की उसका पुरा जीवन बाद हो सकता है इसलिए कि सोरा वस्थाम का जो बालक होता है उसे पता नहीं चलता है कि यह क्या सही है क्या गलत है इसलिए हमारे समीधान में भी 18 साल के बाद यह 18 साल जो आयू प्राब्द कर लेता है उसे बाली घोसित के आता है अगर 18 साल से कम है उसे नावाली खुशित की आता है ठीक है कि बालक ना समझ अभी है तो अपराधिय पविती का विकास इस काल में हो सकता है इसलिए अभिवाकों को बालक के इस काल पे बहुत जारा ध्यान देना चाहिए ठीक है अब सबसे लाश हमारा है कि सोरा वस्ता में स सिच्छा कैसी हो तो कि सोरा वस्ता में सिच्छा कैसी हो इसके लिए यहां पर 6 बिंदू बने हुए हैं कि पहला हमारा है सारिक विकास सिच्छा यानि बालक के सारिक विकास से समधित उसे सिच्छा देनी चाहिए से ब्यायाम के सिच्छा देनी चाहिए योग के सिच्छा मजबूत हों उसके बाद मानसीक विकास की शिच्छा बाला को मानसीक विकास सिच्छा देनी चाहिए, जैसे उसके तर्क सत्ती या दासचमता उसके बाद प्रत्या समरण करने की बात हो गई या फिर अन्न जो भी है महास्य विकास समन्दी चीजें उनका यहाँ पर अभ्यास कराना चाहिए किसरी वश्था में जिससे की बालग का जो अधिगम करने की चंता हो जारा हो सकिए कि कि अविद्ध करेगा और उसके नियंतित नहीं है तो अभी दोग करेगा और उसके अपराधी पविति का विकास होगा इसलिए बालग के संवेगों को इस्थिर करने के सिच्छा उससे दी जाहिए और यह सिर्फ हो सकता है कि इसके द्वारा यहसी अध्यापक योग के सब्सक्राइब करना कि आगे हैं योन सिछा की सवरावस्ता में जो की गलत रास्तोर पे चल जाते हैं और हमाई समाज में जो का करते हैं काम सक्तिक प्रवलता तो काम सक्तिक से समधि कोई बात कर की जाए तो बहुत ही सरवनाक समय आता है लेकिन यह बहुत ही महत्पूर विसे हैं इन्हीं लज्जा सील बातों के चक्कर में आएसे कई सारे युगा पेढ़िया परबाद हो रही हैं तो बालक को कि सोरा वस्था यह सिछा देनी चाहिए जिसे कि आगे आने वाली समस्याओं से उन्हें बचा जा सके ठीक है और पांचमा हमारा है वयसक ब्यहवार वयसक ब्यहवार को मतलब यह है कि बालक यह सोचता है कि मैं भी बड़ा हो गया हूं जैसे कि बड़े लोग दी जाले बड़े लो पी ना तो बाल्य अवस्था में रहता है और तो चाहिया कि अगर बालक कि सोचर वीथियों करना चाहिए प्रिवतन करना चाहिए प्रिवतन करने से असा यह है कि अगर हम व्याख्या विधी का प्रिवक कर रहे हैं बालों को चीज नहीं समया रही है तो हम क्या करेंगे अपने विधियों में प्रिवतन करेंगे प्रवगात्मक विधी का प्रिवक करेंगे ठीक है और बाकी सारी भी सिछर का प्रयोव करके हम बाज़ों को चीज को संध्यानी का प्रयास करेंगे न कि अपने ही stuffs धानतों पर चलेंगे अगर हमें लेक्चर देना प्रोग चीजियों को बदल करके बाजों को पुई तरह स यह संध्यानी है इस तरह आपका 15 श्वरा वस्था का क्लास की खत्म होत लेकिन बस एक सर्थ है कि चीजें समझ में आनी चाहिए सबको और अगई आपके मनोवी ग्यान की बाद तो मनोवी ग्यान के भी क्लासेश चलेंगी थासा सर अभी कुछ अपने परसनल कामें बीजी हैं खाली हो जाते हैं तो फिर आते हैं क्लास लेने के लिए तो जो क्लास च